भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक बड़ी साजिश का पर्दाफाश हुआ है। दरअसल, आतंकवादी संगठन इस्लामिक स्टेट ISIS pm modi को जान से मारने की साजिश को अंजाम देने की फिराक में है, लेकिन समय रहते ही एक खूंखार आतंकी को रूस से गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार आतंकी की पहचान उज्बेकी नागरिक अजमोव माशाहोंट के तौर पर हुई है। निशाने पर भारत का एक बहुत बड़ा नेता इस्लामिक स्टेट के इस आतंकवादी को रूस की संघीय सुरक्षा सेवा एफएसबी ने गिरफ्तार किया है। सिर्फ तीस साल का ये आतंकवादी सेंट्रल एशिया के उज्बेकिस्तान का रहने वाला है। पूछताछ में इसने स्वीकार किया है कि उसके निशाने पर भारत की सत्ताधारी पार्टी का एक बहुत बड़ा नेता था। इस आतंकवादी ने साफ साफ ये भी स्वीकार किया है कि उसे पैगंबर मोहम्मद की बदसलूकी का बदला लेना था। नूपुर शर्मा से जुड़े तार। दरअसल, बीजेपी की पूर्व प्रवक्ता नूपुर शर्मा ने एक टीवी डिबेट में कथित तौर पर पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ विवादित टिप्पणी की थी, जिसके बाद नूपुर शर्मा के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हंगामा हुआ। बीजेपी की सरकार पर आरोप है कि उन्होंने नूपुर शर्मा को अभी तक गिरफ्तार नहीं किया, इसीलिए ये माना जा रहा है कि इस आतंकवादी के निशाने पर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो सकते हैं। लंबे समय से हमले की तैयारी। वहीं ISIS का ये आतंकवादी लंबे समय से हमले की तैयारी कर रहा था, जबकि आतंकी अजमोव माशाहोन द्वारा प्लानिंग के तहत हमले के तार चार देशों से जुड़ रहे हैं। इसी साल अप्रैल में उस इस्लामिक स्टेट ने तुर्की में ट्रेनिंग देनी शुरू की। ट्रेनिंग के बाद वो सुसाइड बॉम्बर बनकर तैयार हो गया, जिसके बाद उसे रूस भेजा गया। आतंकी को रूस से भारत आना था, जहां उसे हमले को अंजाम देना था। रूस की सिक्योरिटी एजेंसी एफएसबी के मुताबिक ये आतंकवादी इसी साल अप्रैल से जून के महीने तक तुर्की में रहा, जहां तुर्की की राजधानी इस्तांबुल में ISIS ने इस आतंकवादी से बहुत सी मुलाकातें की। उसे सुसाइड बॉम्बिंग की ट्रेनिंग दी गई। इसके बाद आतंकवादी ने ISIS के लिए समर्थन का ऐलान किया। उसे रूस में अपने कुछ कागजी कार्यवाही पूरी करनी थी और फिर उसे वहां से भारत आकर इस हाई प्रोफाइल हमले को अंजाम देना था।